Hey guys, Divyansh and welcome back to another episode of Football Daily. और आज के एपिसोड में हम लोग तीन मैचेस के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें से तीसरा यानी कि आर्सेनल वर्सेस अगर हम नॉटिंघम forest की बात करें, नहीं, Arsenal vs fulham, confuse हो गया मैं थोड़ा सा, उसके बारे में थोड़ा सा कम बात करें क्योंकि यार वो मैच मैंने पूरी ऑनेस्टी के साथ नहीं देखा है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पर एमएलएस की। और भाई तुम इमेजिन कर सकते हो, और ये चीज़ मेरे को लगता है कि एक्चुअल मैच से पहले इस चीज़ पे बात करना हमें बहुत ज़रूरी है लियोनल अंकारा मेसी के बारे में, because अगर हम तुम देखो आज यहाँ पर लियोनल मेसी ने एज अ सब्सटीट्यूट डेब्यू करा था inter Miami की तरफ से, लेकिन कहीं ना कहीं तुम बैक ऑफ द माइंड में सोच रहे भाई ऑलरेडी कितना कुछ हो चुका है मेसी के साथ एमएलएस में, ऑलरेडी कितना कुछ हो चुका है मेसी और inter Miami के बीच में, और अब जाके डेब्यू हुआ है। ये दो चीजें बताता है। पहली चीज तो यहां पर यह है कि ऑलरेडी यहां पर जो शेड्यूल है वो बहुत ज्यादा हेक्टिक है, और दूसरी चीज ये है कि इस पूरे हेक्टिक शेड्यूल में लियोनल मेसी अल्टीमेटली सारे मिनट्स खेल रहा है। तो सो कॉल्ड वेकेशन कहने वालों को लिए एक मुंह तोड़ जवाब यहां पर दिया गया है। इसी के साथ बात करते हैं अब एक ऐसी ब्रांड की जो कि आपको लेजिट कुछ ना करने के पैसे देने वाली है। देखो ब्रांड का नाम है पर Honeygain. यहीं पर ही मैं तुमको एक ऐसी चीज कहूं कि इंटरनेट को ब्राउज करते हुए या फिर जो भी कंटेंट तुम कंज्यूम कर रहे हो उसका पैसा तुमको मिलने वाला है। देखो इट्स एक्चुअली ट्रू, और सही में यहाँ पर बहुत प्रूफ्स अवेलेबल है। जिन जिन लोगों ने इस चीज को करा है उन्होंने यहाँ पर पैसा अर्न किया है। कितना पैसा अर्न किया है, नहीं ऐसा नहीं है कि तुम यहाँ पर अंबानी का एंटीना खरीद लोगे, लेकिन डेफिनेटली भाई यहाँ पर हमारे जो जेंजी के जो आलतू फालतू के जो खर्चे होते हैं कि यहाँ पर हमको किसी भी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म ओटीटी का यहाँ पर एक प्रीमियम चाहिए, हमको यहाँ पर लाइक जोमेटो का यहाँ पर वो चाहिए। देखो सबसे बड़ा जो क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि यार हमारा डेटा यहाँ पर यूज होने वाला है तो क्या यहाँ पर डेटा को बेचा जाएगा? डेटा को देखो सबसे पहले तो यहाँ पर यूज नहीं किया जाएगा, और यहाँ पर ना ही कोई डेटा प्राइवेसी पे ब्रीच है। अगर आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे और यहाँ पर साइन अप करोगे मेरे दिए गए रेफर कोड से, तो आपको पांच डॉलर इंस्टेंट मिलेगा, जिसको आप अपने पेपाल या फिर किसी अकाउंट से विड्रॉ कर सकते हो। डेफिनेटली भाई एक ऐसा कंसेप्ट है जो कि बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। डू मेक श्योर कि आप एक बार चेकआउट जरूर करें।
बड़ा हरामी हो बेटा।
देखो सबसे पहले तो यहां पर हमको समझना पड़ेगा कि इस समय क्यों ये इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा ट्रिकी हो जाता है, क्योंकि आपको यहाँ पर एक प्राइमरीली ये फोकस नहीं है कि आपको किस तरीके से लियोनल मेसी का मैक्सिमम निकालना है। भाई वो आप नहीं निकाल सकते, वो वो खुद निकालेगा, ठीक है, फिर वो जो निकालेगा फिर उसको आपको मुंह में लेना पड़ेगा। लेकिन यहां पर इंपॉर्टेंट ये है कि टाटा मार्टिनो के पास यहां पर इस समय सबसे बड़ी जॉब जो है वो ये है, ठीक है, league cup done, open cup एक महीना भूल जाओ अभी उसको। लेकिन अगर हम एमएलएस की बात करें, आपको प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करना है, और आज जिनके साथ मैच था रेड बुल्स एफसी के साथ, रेड बुल के साथ जो मैच था ये ग्यारहवें स्थान पर है। एमएलएस यहाँ पे चौदहवें पंद्रहवें स्थान पर लास्ट स्पॉट के साथ है, सी लेवल के नीचे है। ऐसे में आपको तीन पॉइंट्स चाहिए ही चाहिए, तीन पॉइंट से कम मतलब नहीं बनता, प्लेऑफ में आप नहीं जा पाओगे। And ultimately Lionel Messi league cup जीत जाए, Lionel Messi US open cup जीत जाए, लेकिन मुझे पता है इस सोशल मीडिया की टॉक्सिसिटी की, अगर यहां पर एमएलएस में inter Miami प्लेऑफ नहीं जाती तो जो बर्डन है, जो ब्लेम है, जो सारी की सारी गालियां हैं वो यहां पर Sergio Busquets, Jordi Alba and ultimately Lionel Messi के माथे पे मारी जाएगी।
अब यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट ये भी चीज है कि ये तो चलो रहा आपका स्पोर्टिंग रीजन, लेकिन इसमें फाइनेंशियल रीजन भी है भाई। There is a reason why कि एप्पल टीवी, एडिडास और बाटा तीनों ने यहाँ पर कंबाइन करके लियोनेल मेसी को साइन किया है, तो वो चाहते हैं कि लियोनेल मेसी चाहे थका हो, जरूरत हो ना हो। जैसे आज की मैं आपको बात बताता हूँ, यहाँ पर सेवेंटी फोर्थ मिनट पे उसको लेके आया गया, जबकि inter Miami वन जीरो से जीत, जीत रही थी। फिर भी जॉर्डी एल्बा, सर्जियो बुस्केट्स और लियोनेल मेसी तीनों को यहाँ पर पिच पे खिलाया गया। जब मेसी को लेके आने की बात हुई तो उसके बाद गेम अभी मैं टैक्टिकल थोड़ा सा बताऊंगा तुम्हें, लेकिन यहाँ पर काफी लोग ये आर्ग्यू कर रहे थे कि जब inter Miami ऑलरेडी लीड में थी और inter Miami को डिफेंसिव सब्सटीट्यूशन लाना था, तो उसमें लियोनेल मेसी का इंटीग्रेशन लाना दो चीज बताता है। पहली चीज तो यह है कि मेसी पूरी तरीके से स्टैटिस्टिकली ओवर पावर करे, ये मेक श्योर करवाना है कि अल्टीमेटली भाई यहाँ पर जो मेसी बुली कर सकता है वो करवाना ही करवाना है। लेकिन ये फिर भी इतना ज्यादा मेजोरिटी वाला रीजन नहीं होगा। जो मेजोरिटी रीजन ये है कि भाई वहां पर जो सबसे सस्ती टिकट बताई गई थी वो फाइव हंड्रेड डॉलर्स की थी, समझ सकते हैं, पचास डॉलर होगा अगर मेसी के बिना inter Miami के, पचास डॉलर, दस गुना पांच सौ डॉलर, जो कि सबसे ऊपर छत पे ये टीन पे बैठ के जो देखेगा वो पांच सौ डॉलर देगा। ऐसे में अगर उनको लियोनेल मेसी पंद्रह मिनट के लिए भी नहीं दिखा तो कहीं ना कहीं वो थोड़ा अनजस्टिस हो जाएगा। एंड that's why कि टाटा मार्टिनो के हाथ में इतना कुछ है नहीं। अगर आप शेड्यूल देखोगे तो तीस तारीख को एक बार फिर से मैच है और उसके बाद फिर से मैच है। तो यहाँ पर पिछले आठ दिनों की बात करें और अगर आप अब की बात करें तो लगभग यहाँ पर एक हफ्ते में ये चार से पांच गेम खेलते हुए हमको दिख रहे हैं, जो कि बहुत बड़ी चीज है। टैक्टिकल की बात करें, जैसा मैंने तुमको बताया कि यहाँ पर अगेन विदाउट लियोनेल मेसी बहुत स्ट्रगल कर रहे थे, बट इवेंचुअली उन्होंने गोल स्कोर किया। अगर मैं रेड बुल्स की बात करूं तो वो भी यहाँ पर ट्राई कर रहे थे, लेकिन क्वालिटी में आपको यार डिफरेंस पता चलता है, मतलब बहुत ही लद्दड़ क्वालिटी थी, मतलब मतलब पता चल जाता है कि हाँ वो को, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो ये मानते भी हैं, उनके back of the back of the mind में दिमाग में बैठा हुआ भी है कि जो सामने है हम उनके सामने कुछ नहीं कर सकते। मैं लियोनेल मेसी आया, लेकिन उसके बाद भाई मैंने एक चीज़ देखी कि भाई जॉर्डी एल्बा कितना सेक्सी खेल रहा है भाई। Like the moment Jordi Alba को आप उस टीम से हटा दोगे आपको पता चल जाएगा कि आप यहाँ पर क्या मिस कर रहे हो। लियोनेल मेसी सबके साथ नेटवर्क पासिंग करता है, लियोनेल मेसी सबके साथ सीक्वेंस बनाने की कोशिश करता है, और मैं सही बताऊं तो सब उसके साथ बनाने की कोशिश करते हैं। हम्म, तो वहां पर होता ही है कि, लेकिन मेरे को लगता है कि उस पूरे स्क्वाड में लियोनेल मेसी, सर्जियो बुस्केट्स तो जॉर्डी अल्बा जो एक दूसरे पे ट्रस्ट करते हैं, that is something extraordinary, that is something जो कि आप नहीं देखोगे। और इसके पीछे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, वो इतने सालों से खेले हैं और उनका कंबाइंड आईक्यू और म्यूचुअल आईक्यू एक्चुअली में पूरी टीम से ज्यादा बड़ा है। inter Miami ने यहाँ पर जो गोल मारा, like that is master class in itself. Lionel Messi ने वो सबसे पहले तो लियोनेल मेसी का वो पास जो असिस्ट आप कह सकते हो अपने आप को, प्री असिस्ट, उसके बाद जो कट इन करके यहाँ पर लियोनेल मेसी को स्क्वायर ऑफ करके जो लियोनेल मेसी ने फिनिश करा, ये बताता भी है कि यहाँ पर टीम देखती है कि मेसी को किस तरीके से हम सेटअप कर सकते हैं। और सोचो मेसी को सेटअप करने के लिए भी मेसी अपने आप को हेल्प कर रहा है कि हाँ भाई मेरे को सेटअप करो तो उसमें मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। It's like कि सरकार अपनी ही पूंजी करने के लिए कोई और यहाँ पर दस हजार करोड़ रुपए दे रही है जिससे तुम उसको वापस से पैसे दे सको।
जॉर्डी अल्बा का जो बाइसिकल पास था वो भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा एपिक था। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था बिकॉज इतने गंदे एंगल पे आया था। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर inter miami की ऐसी पोजीशन पे थी जहाँ पर वो बहुत ज़्यादा सिट बैक कर रही थी और जितना भी अटैक आ रहा था वो मेसी के थ्रू आ रहा था। तो यहाँ पर गेम ईजी काफ़ी ज़्यादा मैनेजेबल था। इसी के साथ यार अब बात करते हैं premier league से manchester united की। भाई आई थिंक जो स्टार्ट था उसमें कोई दोहराई नहीं है, डिजास्टर ऐसा बदनामी वाला है और बगैरत है। तो ऐसा यहाँ पर स्टार्ट था हमारा। इंडिविजुअल एरर आप नहीं कह सकते। देखो यार आई थिंक uh, दोनों में आप इंडिविजुअल एरर नहीं कह सकते, बट अगेन आप उसको इग्नोर भी नहीं कर सकते। अगर पहले गोल की बात करें तो जो उनका लाइक नॉटिंघम forest का जो स्ट्राइकर था, ऑफकोर्स उसने भी किस तरीके से रैशफोर्ड को बुली करा। रैशफोर्ड को बुली करना इतना ईजी नहीं है, एटलीस्ट इन फिजिकल एस्पेक्ट। लेकिन मेरे को समझ में नहीं आया कि ओनाना आगे क्यों नहीं आया। लाइक ओनाना को तो आगे आना चाहिए। जिस तरीके से ओनाना अपने आप को मेंटेन करता है, जिस तरीके से ओनाना अपने आप को पोजीशन करता है, he should come sweep for him. अब वो इंस्ट्रक्शन था कि यहाँ पर कुछ और था, पता नहीं, या मिसकम्युनिकेशन हो गया, लेकिन व्हाटसोएवर यहाँ पर ओनाना ने वहां पर कुछ हद तक ब्लंडर करा था। हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि ओनाना के हाथ से डिफ्लेक्शन लग के ही गोल गया था। तो यहाँ पर अगर आप, अगर ओनाना वहां पर स्वीप करता तो शायद से मोस्ट प्रोबेबली जो एंगल था वो कम होता और यहाँ पर गोल बचा सकते थे। दूसरी चीज थी कि यहाँ पर जिस तरीके से सेट पीस से हमने गोल खाया है, अगेन ये बताता है कि हम सेट पीस इन स्कोरिंग में और सेट पीस इन डिफेंस में काफी ज्यादा पुअर है या काम करने की कोशिश है। I know यहाँ पर हमने गोल स्कोर किया है, लेकिन उसके अलावा भी हमको ये चीज समझनी पड़ेगी कि यहाँ पर सेट पीस के मामले में यूनाइटेड को काम करना ही पड़ेगा। 10 मिनट से लेके लास्ट के 80 मिनट तक manchester united यूनाइटेड की तरह खेली है, एब्सोल्युटली टेन हैग बॉल, हर चीज़ बढ़िया चली है। लेकिन मैं यहाँ पर कुछ मेंशंस करना चाहूँगा जो कि मेरे को लगता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देखो दोनों गोल, आ, जो पेनल्टी जीती है और जो वैसे भी हमने गोल स्कोर किया है, Marcus Rashford has been absolutely beast. मतलब मैं बताता है कि यार Marcus Rashford one, one on one take में जब आएगा, जब मार्कस रैशफोर्ड को कोई डिफेंडर आइसोलेशन में मिल जाएगा तो वो उसको खा जाएगा, उसको मोड़ के जेब में रख लेगा या जो भी करेगा, लेकिन मार्कस रैशफोर्ड को उस पोजीशन में लाना पड़ेगा। इट्स सिमिलर कि मैं विनीसियस के रिगार्डिंग भी कहता हूँ, लेकिन मार्कस रैशफोर्ड के रिगार्डिंग वो बहुत ज़्यादा ऑब्वियस हो जाता है कि in the middle of the park और यहाँ पर आप उसको आइसोलेशन में डालोगे तो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही आप मार्शल को देखोगे तो यस, मार्शल के आपको इतने क्लियर कट चांसेस नहीं दिखेंगे, मार्शल इतना थ्रेटनिंग नहीं दिखेगा, लेकिन मार्शल जो ऑफ द बॉल करता है या फिर ऑन द बॉल भी करता है टीम के सीक्वेंस को बनाने में, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और समझ सकते हैं कि आप वेगोस की बात कर लो या फिर आप यहाँ पर किसी और प्लेयर की बात कर लो, even Marcus Rashford as a centre forward वो यहाँ पर वो नहीं कर सकता जो कि मार्शल हेल्प कर रहा है। And that's why Martial is complementing यहाँ पर मार्कस रैशफोर्ड। इट्स लाइक कि करीम बेंजेमा विनीसियस की बात करो, बेंजेमा को आप लेफ्ट विंग पे डाल दोगे और विनीसियस को आप स्ट्राइकर पे डाल दोगे, फिर आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते ना कि दोनों के बीच में जो केमिस्ट्री है वो उतनी अच्छी होगी।
जो यहाँ पर अगला बंदा है वो है भाई मैन ऑफ द मैच मेरे लिए, and that is Bruno Fernandes. Leadership qualities की बात करें, पिच पे रहता है, दिखता है, एक ऑरा लेके चलता है वो, एक वाइब लेके चलता है वो। लेकिन उसके अलावा अगर हम स्पोर्टिंग टेक्निकलिटीज़ की बात करें, पासिंग सीक्वेंस की बात करें, उसके out of the box shots की बात करें, उसके out of the box creativity की बात करें, किस तरीके से वो मेंटेन कर रहा है, अपने वर्क रेट को दिखा रहा है, everything happens to be like perfect, pitch perfect. अब मैं ये नहीं कह रहा कि ब्रूनो फर्नांडिस ने बिल्कुल टेन आउट ऑफ टेन वाली परफॉर्मेंस दी है, बट ब्रूनो फर्नांडिस ने कैप्टन वाली परफॉर्मेंस दी है। और ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे जब आप अपने होम पे कमबैक को यहाँ पर लीड कर रहे होते हो तो आपको असल में दस में से दस वाली नहीं, दस में से कैप्टन वाली परफॉर्मेंस ही होती है, जिसको आप यहाँ पर सब्जेक्टिव तरीके से you know उसका वर्णन कर सकते हो। जो अगला पॉइंट है वो है यहाँ पर भैया एंटनी पे। देखा जेडन सांचो को इस मैच में नहीं खिलाया गया था, विच इज अगेन काफी क्रिटिसिज्म वाला पॉइंट था। लेकिन मैं कहूँगा कि जस्ट बिकॉज जेडन सांचो के लिए हम सबको अब वेट है कि भाई जेडन सांचो शायद से अपने आप को अनलीश कर सकता है, जो कि उसने काफी अच्छा एक सपोर्टिंग रोल निभाया भी in the absence of Martial. But हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि एंटनी का आज गेम इतना बुरा नहीं आया था। I know एंटनी के अपने फ्लॉज हैं, I know एंटनी के यहाँ पर अपने काफ़ी ज़्यादा कॉन्स हैं, लेकिन एंटनी ने आज जितना भी खेला मेरे को इतना बुरा नहीं लगा, अच्छा लगा, टीम स्पिरिट में था। उसके लेफ्ट वाला वो मैजिकल वाला था, शायद से हमें गोल भी देख सकते थे, लेकिन अल्टीमेटली वहाँ पर बर्नर ने, टर्नर ने, टेनर ने, पन्नर ने सेव यहाँ पर कर लिया था। कासिमिरो की बात करें, यार कासिमिरो का जो लाइक इंक्लूजन है, जो कासिमिरो जो करता है उसमें अभी मेरे को लगता है थोड़ी दिक्कत है। एंड आई थिंक कासिमिरो के अगर आप रन्स के देखोगे, ट्रैकिंग बैक के देखोगे, लाइक देयर वाज एक रन आ रहा था जिसमें नॉटिंघम forest हमको अटैक कर रहा था and Casemiro was just like walking. मतलब कासिमिरो ऐसे खेल रहे थे, एम्बापे, रोनाल्डो, मेसी आगे खेलते हैं, वॉक कर रहे हैं भाई वो, like off the off the ball. तो वो कासिमिरो नहीं कर सकता ना, कासिमिरो इज अ सीडीएम, तो कासिमिरो को तो वहाँ पर ट्रैक बैक करना ही पड़ेगा। तो वो मेरे को लगता है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी एंड आई थिंक गेम के साथ साथ हो जाएगा। इंपॉर्टेंट ये था कि मोमेंटम को शिफ्ट करना था। premier league का कैंपेन जस्ट स्टार्ट हुआ है, come back at Old Trafford दो जीरो पाँच मिनट में जाने के बाद, पाँच मिनट में जाने से पहले ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। Which brings me to the next match जो कि है Arsenal vs fulham. देखो यार fulham एक्चुअली में इतनी लप्पू सी टीम तो है नहीं, सो Arsenal को वो हर्ट कर सकती है, इसमें कोई दोहराई नहीं था। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ बताता हूँ कि before we get on to the conclusion कि भाई Arsenal ने यहाँ पर पॉइंट्स ड्रॉप कर दिया और Arsenal तो पछड़ी सी टीम है। देखो Arsenal ने ज़्यादा यहाँ पर गलत काम कुछ नहीं किया है। हाउएवर Arsenal ने जो अपने इंडिविजुअल एरर्स की बात करें या फिर अगर हम यहाँ पर बात करें fulham का जो एक technical they have some quality, जैसे मैं वुल्वरहैम्पटन के बारे में भी कहता हूँ कि वुल्वरहैम्पटन लप्पू सी टीम है, गोल स्कोर नहीं कर पाते, लेकिन आप उनको इजीली कंटेन नहीं कर सकते। fulham के पास भी वो चीज़ थी और आपको दिखती भी है। यहाँ पर मैं एक चीज़ कहूँगा कि सबसे पहले तो देखो Arsenal ने अभी ये मेक श्योर नहीं किया है कि क्या हैवर्ट्स एक्चुअली में वर्थ इट है। मतलब मैं सही बताऊं, I am not going like all out कि मैं काई हैवर्ट्स को बिल्कुल ही बैश कर दूं या फिर मैं वो कर दूं, लेकिन मैं ऑप्टिमिस्टिक भी नहीं हूं ज़्यादा, क्योंकि सही बताऊं तो सही है वाइब वाइब अच्छी वाली बात होती है कि यहाँ पर है स्टैट्स हैं, थोड़े दिखा दो कि वो घूम के ऐसे पास दे देता है शॉर्ट पास दे देता है, लेकिन कितने प्रोग्रेसिव पासेज हैं, कितना सेटअप कर रहा है, कितना लीथल हो रहा है, और क्या यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जाका को हटा के यहाँ पर जब आपने काय हैवर्ट्स को एज लेफ्ट नंबर एट पे खिला रहे हो तो क्या वही सबसे अच्छी चीज़ है? Declan Rice again absolutely amazing बंदा था, बढ़िया खेल गया था। यहाँ पर जिनचेंको का भी मेरे को गेम सही लगा। मार्टिनेली बुकायो साका की बात करें एब्सोल्युटली अमेजिंग सबका गेम मेरे को बढ़िया दिख रहा था। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर फिर वही वाली बात आ जाती है कि यहाँ पर जिसने स्टैंड आउट परफॉर्मेंस दिया है वो है फेबियो विएरा। भाई ही वॉज़ अ सब्सटीट्यूट और I think one of the best substitute वाली परफॉर्मेंस दे देता अगर वो यहाँ पर गोल निकाल देता। एक शॉट भी उसने मारा था लास्ट के मोमेंट्स पे, जो कि सीधा गोलकीपर ने सेव कर लिया था। तो वो आपको दिखता है कि जैसे जैसे गेम आगे बढ़ेगा Mikel Arteta has a gem on his hands. ये गेम कुछ इस तरह का गेम था जो कि अड़तीस गेम के अक्रॉस कभी भी आ सकता है। सो आप कह सकते हो कि यहाँ पर अगर हार जाते तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती, लेकिन बचा लिया अपने आप को, ये अच्छी चीज़ है। खैर जब बचाने वाली बात आती है यूनाइटेड से मैं कहूँगा कि यहाँ पर जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को गेम को एंड करा है वो भी काफ़ी ज़्यादा पुअर था। I think mismanagement था और इमेच्योरिटी थी, तो वो भी I think ten Hag जरूर बताएगा कि आने वाले गेम्स में जब आप लीड पे बैठे हो, जब आप एक हाई एड्रेनलिन गेम खेलते हो, तो अपने आप को कैसे शांत रखना है, ये भी मेक श्योर यहाँ पर करना पड़ेगा, पर्टिकुलरली Manchester united को। तो Arsenal के लिए yes not a best outcome, लेकिन वर्स्ट आउटकम भी नहीं है, बहुत सारे पॉजिटिव लेने के लिए, लेकिन हाँ भाई बहुत सारे नेगेटिव चीज़ लेने के लिए भी है कि भाई किस तरीके से आप का हैवर्ट्स वाले डिलेमा को ठीक करने वाले हो, किस तरीके से आप लो ब्लॉक को तोड़ने वाले हो, जिनचेंको के क्या रोल होने वाला है, और यहाँ पर आप किस तरीके से आप आगे यहाँ पर अप फ्रंट खेलने वाले हो, फेबियो विएरा का कैसा रोल होने वाला है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा देखने में। बाकी thank you so much guys for watching this episode. अगर आपको एपिसोड पसंद आया तो एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इसी तरह फुटबॉल से रिलेटेड एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल पर मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tuned, stay safe and I will see you guys in the next episode.